नमस्कार, आप देख रहे हैं special coverage news और मैं हूं आपके साथ ShivkumarMishra. प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ऐलान कर दिया। ये ऐलान क्या उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी मानेंगे? डबल इंजन की सरकार की दुहाई देने वाले प्रधानमंत्री जी क्या अपने सभी मुख्यमंत्रियों से जो संविदा कर्मी हैं, जो डेली बेसिस कर्मचारी हैं, क्या उन सब पर ये कानून, ये नियम लागू करा पाएंगे? मेरा सवाल इसलिए है कि इसी बात को लेकर दो दिन पहले दिल्ली की नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री आतिशी ये ऐलान कर देती हैं कि हम अकुशल श्रमिक को बीस हजार और कुशल श्रमिक को बाईस हजार नौ सौ रुपया देंगे। चूंकि चुनाव है, सभी राजनीतिक दलों में पूरी तरीके से तनाव है, गरीब की थाली में कहीं भी पुलाव है नहीं है, नहीं पुलाव है, क्योंकि पैसे ही नहीं है। पुलाव तो छोड़ दीजिए, सब्जी के पैसे नहीं है और सब्जी के भूखे लोग तलाश रहे हैं। और उधर प्रधानमंत्री जी दो हज़ार बाईस में कह चुके हैं, मेरा नमक खाते हो वोट तो मुझे देना पड़ेगा, मैं चाहे भूखा रखूं प्यासा रखूं, लेकिन वोट तो मुझे ही देना होगा, मेरा नमक खा रहे हो। मैं प्रधानमंत्री जी से पूछना चाह रहा हूं, सात रुपया लीटर मनमोहन सरकार टैक्स लेती थी पेट्रोल पर, सात रुपया टैक्स लेती थी डीजल पर, और उसके बाद पूरा देश पूरा राष्ट्र बड़ा अच्छा चल रहा था। आप बत्तीस रुपया से पैंतीस रुपया टैक्स पेट्रोल पे लेते हो और पैंतीस रुपये के समथिंग डीजल पर लेते हो, और उसके बाद राशन देकर, मतलब सात पना पैंतीस यानी पांच गुना, तेरा तुझको अर्पण, पांच गुना वसूला आपसे और एक गुना आपको वापस कर दिया। क्या सरकार है और क्या खेल है, कोई पास है कोई फेल है। और फिर बता दिया उन्होंने, सौगंध ले ली कि नमक मेरा नमक हलाली मत करना। हम भारतीय संस्कृति में नमक हलाली बड़ा प्रमुख मुद्दा है, और ऐसे में क्या करें? तो मैं पूछना चाहता हूं, क्या प्रधानमंत्री की बात का Yogi Adityanath जी नमक हलाली करेंगे या फिर स्वीकार करेंगे उनका काम? हमारे साथ आदरणीय सुरेंद्र सर आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका स्वागत है और अभिनंदन है। सुरेंद्र सर, मेरा सीधा सवाल है कि अकुशल श्रमिक को सरकार, केंद्र सरकार अब देगी बाईस हजार चार सौ रुपया और कुशल को देगी चौबीस हजार से ज्यादा। मैं मानता हूं कि मुख्यमंत्री को आज ही ऐलान कर देना चाहिए कि हम अपने शिक्षा मित्र, आंगनवाड़ी, रसोईया या अनुदेशक, मतलब जो खास करके वो जो रोज में इनके काम के रोजमर्रे के काम वाले, एक बार अन्य कर्मचारी छोड़ दिए जाएं, तो क्या अनुदेशक, शिक्षा मित्र, कस्तूरबा गांधी के विद्यालय के बालक बालिका के वो शिक्षक, इन सबको अब पच्चीस हजार रुपया सरकार नियमित मानदेय कर देगी आज ही?
बड़ा सवाल है ये, क्योंकि डबल इंजन की दुहाई देकर वोट लिए गए हैं सर। कोई किसी से सवाल गलत नहीं है मेरा। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि हम डबल इंजन हैं, डबल टक्कर लगाएंगे, डबल विकास करेंगे, और डबल तो उन्होंने आते ही बजट कर दिया उत्तर प्रदेश का। और चर्चा करो कि नौकरी के लिए तो कहते हैं पैसा नहीं है। फिर सर वो डबल बजट क्या पेपर वर्क है, दिखावे का बजट है, पैसा नहीं है। वित्त विभाग तुरंत मना कर देता है मेरे पास पैसा नहीं है। फिर डबल बजट क्यों, दोहरा बजट क्यों? कई ट्रिलियन इकोनॉमी बना दी। इकोनॉमी की चर्चा जब हम करते हैं, एक लाला के पास सौ रुपया थे, हमने सुरेंद्र सर से कहा कि पांच सौ रुपया हमें दे दो, अब हम पे छह सौ रुपया है। हम सबसे कहते घूम रहे हैं हमारे पास छह सौ रुपया है, हमारे पास छह सौ रुपया है। तो सर ने किसी दिन डंडा मार के अपने पांच सौ छीन लिए तो हम तो फिर सौ रह जाएंगे, हम फिर क्या बताएंगे। ऐसा धोखा, ऐसा कारोबार सरकारें क्यों कर रही हैं? और टैक्स की अगर हम बात करें तो इतने भरमार है, टोल टैक्स हर बीस किलोमीटर पर, पेट्रोल डीजल पर आपके पूरा जीवन पत्रकारिता का है, इतना टैक्स तो आपने कभी नहीं पेट्रोल डीजल पर सुना होगा। फिर भी सरकार कह रही है हमारे पास कर्मचारी को देने के पैसे नहीं है। प्रधानमंत्री एक हजार रैली करें, प्रत्येक रैली में सौ करोड़ रुपया खर्च होगा, वो हमारे पास है, हम लाएंगे, आपका खून चूसेंगे। जनता को मोदी जी की बात सुनाना जरूरी है। मान लीजिए मोदी जी नहीं, जो भी प्रधानमंत्री हो, जो भी मुख्यमंत्री है, उसकी बात हम आपको सुनवाएंगे पूरी, लेकिन आप अपने लिए दो पैसे मत मांगे।
देखिए सुकुमार जी, आपने बड़ी खूबसूरती से प्रधानमंत्री जी ने अकुशल श्रमिक को बाईस हजार रुपए देने की बात की और आप राशन लेके चढ़ो गए उनके ऊपर, क्योंकि आप तो अरसे से शिक्षा मित्र, अनुदेशक, कम वेतन पाने वाले कर्मचारियों की वकालत कर रहे हैं। तो एक अच्छे वकील का स्टाइल क्या होता है कि जैसे ही कोई फेवरेबल बेंच मिली तो पूरा ज्ञान वो अपना परस देता बेंच के सामने कि हुजूर आपने ये कहा था, हमारे पास ये, आप बताइए क्या करेंगे। अब आप हमसे एक बड़ा मुश्किल सवाल पूछ रहे हैं, हालांकि बहुत सरल है, कि बताइए योगी जी लागू करेंगे। अच्छा बताइए, जब मोदी और योगी में नहीं पट रही है तो हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, मोदी दो हज़ार उन्नीस से योगी को हटाने में लगे हुए कि कैसे निपट जाए। और मैं तो इसके लिए योगी जी की तारीफ करूंगा कि इतने शक्तिशाली प्रधानमंत्री जिन्हें ईश्वर ने स्वयं इस धरती पर आ, लोगों का कल्याण करने के लिए भेजा है। कृष्ण भगवान बिला वजह कहते थे यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। अब नहीं कह रहे, कृष्ण जी कह रहे हैं हमसे गलती हो गई, तुम ही हो, तुम ही जब जब धर्म की हानि होगी तब तुम आओगे। लेकिन यहाँ दिक्कत यह कि धर्म की खुद हानि कर रहे हैं, तो आप इनसे क्या उम्मीद कर सकते? बाईस हजार यानी कि अनुदेशक से डबल से ज्यादा, लगभग ट्रिपल, नौ त्रिक सत्ताईस, हाँ, और शिक्षा मित्र से डबल से ज्यादा अगर ये दे दें तो क्या बात है। उनको कहने भी होगा कि भाई अगर मैं होता योगी जी की जगह तो मैं कहता नहीं, मैं ये जो हमारे कुशल श्रमिक हैं, अकुशल का तो हम बाद में देख लेंगे, इनको हम कुशल का नहीं बल्कि अकुशल श्रमिक मानते हुए, क्योंकि कुशल को तो चौबीस हजार देना है, इन सारे विक्रम सिंह टाइप जो कर्मचारी इस प्रदेश में कई वर्षों से घूम रहे हैं, पता नहीं पढ़ाते लिखाते हैं कि नहीं, कि खाली आपके चैनल पर आकर के कोई ना कोई रोज एक वक्तव्य दे देते हैं। मैं भी बहुत लंबे अरसे बाद जुड़ा तो मुझे इनकी हरकतें पता नहीं है, और आपकी हरकतें तो मैं जान रहा हूँ कि आप लगातार लगे हुए हैं कि इनको कुछ मिल जाए। तो मुझे ऐसा लगता है कि योगी जी को कह देना चाहिए हम लागू किए दे रहे हैं, आधा पैसा केंद्र सरकार देगी। योगी जी भी खुश और प्रधानमंत्री देंगे नहीं। और कम से कम जो शिक्षा मित्र अनुदेशक हैं, जो अन्य कम वेतन वाले कर्मचारी है, उनको कम से कम ये कहने को होगा कि देखिए हमारे मुख्यमंत्री ने कितना बड़ा दिल दिखाया कि उन्होंने प्रधानमंत्री से कहा कि आधा पैसा आप दे दे तो हम दे दें। अब आप आइए, देखिए हर चुनाव में ऐसा होता है। चुनाव में ये कह रहे हैं अकुशल श्रमिक को दे देंगे बीस हजार। हरियाणा में कह रहे हैं कि हम एम एस पी की गारंटी दे देंगे, और वो कह रहे हैं हम चौबीस चीजों पर एम एस पी दे रहे हैं। पता नहीं कहाँ है, कौन से बाजार में वो माल खरीदा जाता है। अभी मैं जस्ट आपका जब फोन आया पहले तो मैं एक अपने सरकारी कर्मचारी से ही बात कर रहा था, मिलने आए हुए थे, तो उनका कि आजकल घर घर गाड़ियों पर लोग राशन खरीदने जा रहे हैं। तो यार मैं चौका के राशन बेचने लोग तो जाते हैं, खरीदने कौन जा रहे हैं? तो कहने ये जो राशन मिल रहा है पाँच किलो वाला, ये राशन की दुकान से निकल करके कार्ड धारक के पास आता है और कार्ड धारक इसे बेच रहा, क्योंकि वो उस क्वालिटी का नहीं है। वो गेहूं जो है फ्लोर मिल में चला जाता, वहां आटा बन के हमें चालीस रुपए पैंतालीस रुपए किलो बिक रहा है। और चावल की क्वालिटी बताते हैं बहुत गंदी है, लेकिन वो भी अपना किसी तरह बेच रहे हैं। और ये बात मुझे हमारे जो आ, राशन मतलब जहाँ से हम सामान लेते हैं खाने पे, उसने भी कहा कि भैया हमारे सामने ही दुकान है और वहीं से लेके हमको बेच देते हैं, और जो पैसा मिल जाता है उससे फिर असली राशन खरीद लेते हैं। ये जो दौर चल रहा है ये राशन पर भाषण का है। एक फिल्म आई थी उपकार, उसमें प्राण एक गाना गा डायलॉग मारते हैं कि राशन पर भाषण बहुत है, पर भाषण पर राशन कोई नहीं। लेकिन आजकल तो उल्टा, आजकल भाषण पर भी राशन, आजकल तो सारा भाषण पर ही चल रहा है। रोज नए नए सब्ज बाग दिखाई जाते हैं। हरियाणा में गए हमारे प्रधानमंत्री, उनका कि मैं तो जो कुछ हूँ हरियाणा की वजह से। अब हम लोग हम लोगों को जो उत्तर प्रदेश वाले, हमको तो बड़ी मतलब इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स हो गया कि चुनाव हमारे यहाँ से जीतते हैं और हैं ये सब कुछ हरियाणा की वजह से। तो हमको तो ऐसा लगा कि चुल्लू भर पानी में क्या चम्मच भर पानी में डूब मरे। इतनी हम लोगों की हैसियत खराब हो गई कि हरियाणा में ही सब उनको मिल रहा। ये देखिए एक, और आप कहते हैं कर देंगे, आप उनकी बात पर विश्वास क्यों करते हैं? कभी आराम से सोचिएगा, और नहीं तो अपने ये जो विक्रम सिंह जी बताएंगे दो हज़ार चौदह से लेकर के कितने वादे किए इन्होंने और कितने पूरे किए। हम तो भूल भी गए कितने वादे किए, और अगर याद भी कर लें तो उनके जो नंबर दो हैं मुंशी जी, वो कह रहे थे अरे अरे ये तो जुमला था, इसको सच मत समझो। और प्रधानमंत्री खुद ही कहते हैं, आजकल खुद वीडियो वायरल है फेसबुक पर, रोज आप देख सकते हैं कि झूठ बोलो, झूठ के ऊपर झूठ बोलो, उसके ऊपर झूठ बोलो, लगातार वो वीडियो वायरल हो रहा है। और वो हटाया तो नहीं गया, और अगर उससे लोग नाराज होते तो फेसबुक पर मुकदमा हो जाता कि आप कैसे प्रधानमंत्री के बारे में झूठा बोल रहे हैं। लेकिन वो वीडियो ऑन रिकॉर्ड है। मुझे लगता है कि ये अकुशल श्रमिकों को जो बाईस हजार की बात कही गई, बहुत अच्छी बात है, भले ही आम आदमी पार्टी के नकल में कही गई, लेकिन इससे हमारे प्रदेश के शिक्षकों, अनुदेशकों, शिक्षा मित्रों का दर्द बहुत बढ़ गया है। मुझे ऐसा लगता है जैसे इनके जख्मों को किसी ने कुरेद दिया है कि हे प्रभु, हमने कौन सी गलती की जो हम पढ़ लिख गए तो हम दस हजार भी पाने लायक या बारह हजार भी पाने लायक नहीं है। इससे अच्छा था कि हम अनपढ़ होते, अकुशल मजदूर होते, तो कम से कम प्रधानमंत्री द्वारा घोषित बाईस हजार रुपए के पारिश्रमिक के बारे में सोच तो पहुंचे। ये तो बेचारे भी सोच भी नहीं पा रहे। जी
बड़ी आपने विस्तृत उसकी बातचीत बता दी, लेकिन मेरा तो सवाल रहेगा कि बार बार अकुशल श्रमिक कुशल श्रमिक का जिक्र होता है। मैं उत्तर प्रदेश के निवासियों से यह सवाल करता हूं कि आप कब तक ऐसे लोगों से अपने बच्चों को शिक्षित कराते रहोगे जिन्हें जिन्हें अकुशल श्रमिक माना जाता है, ना कुशल श्रमिक माना जाता है, और वो क्या देश को कर्णधार बना के देंगे बच्चे? भूखा शिक्षक करे पुकार, बंद करो ये अत्याचार, घर में नहीं है नमक अचार, नमक और अचार भी नहीं है, अब इस लायक कंडीशन बन गई है। बात भोजन की, राशन की तो छोड़ दीजिए, ये अत्याचार कब तक रहेगा ये सरकार तय करे। हमारे साथ मनीष जी बैठे हैं भदौरिया, भदौरिया आगरा से, दिव्यांग है, पैर से लाचार है चलने में, लगातार इन्हें इनके गांव के लोग, कुछ इधर उधर के लोग इन्हें मारने की धमकी देते हैं, स्कूल में व्यवधान पैदा करते हैं, किसी को साथ लेके स्कूल जाते हैं, लगातार अधिकारियों से शिकायत कर रहे हैं। आज इन्होंने अपनी पीड़ा बताई। मनीष जी क्या कहना चाहते हैं? मनीष जी माइक खोलिए जी, बोलिए।
नमस्कार सर।
नमस्कार।
स्टूडेंट सर को नमस्कार मेरा, और पैनल में बैठे उन सभी को मेरा नमस्कार। सर पीड़ा बहुत दयनीय है, बड़ा कष्ट है सर। मैंने सुनील यादव जी को भी अवगत कराया, वीरेंद्र चोकर को भी कराया, लेकिन सर उसको एक्शन ही नहीं होता है उस पर, और आए दिन रास्ता में हमें परेशानी होती है।
हेलो।
क्या दिक्कत है, क्या समस्या क्या आ रही है, मुख्य समस्या क्या है, समस्या का समाधान निकाला जाए।
समस्या समस्या ये है सर कि वो पारिवारिक विवाद है। तो मेरे ताऊ जी है, मेरी रिलेटिव विडो थी बेचारी, उनका मकान घेरे हुए थे पचास लाख का आगरा में, बरौली एयर ब्लॉक में पड़ता है मेरा विद्यालय। तो अब उन्हें कुछ फंड नहीं मिल रहा है, मैं कहीं जा नहीं पाता हूँ, तो मेरा जाना आना विद्यालय से घर पे ही रहता है बस, और कुछ करने लायक नहीं हूँ। तो उन्हें ये लग रहा है कि इस बीच में इतने दस बीस किलोमीटर की दूरी में इन्हें किसी दिन के साथ हादसा कर दें। ये समस्या इस इस वजह से वो योजना बना रहे हैं ये, और ये दो तीन महीने पहले से चल रही है। तो मैं अब झेलता रहा। अब ये भी ऐसे साहब उसमें विद्यालय में रोज अटेंडेंस लेते हैं, तो वहाँ तो सर टाइम पे जाना पड़ेगा और टाइम से आना पड़ेगा। एक सौ बारह पे अगर कॉल थी की थी मैंने, सर आपको फोटो भी दिया है। ये विद्यालय में खड़े थे, आड़ पड़ोस के लोग बता रहे थे वहाँ के ये आए हुए हैं अभी, तो जब तक पुलिस आई तब तक भाग गए। ये कंडीशन है सर। अब बताओ, विद्यालय न जाए तो ये भी ऐसे एब्सेंट, और जाए तो मरने की नौबत, और बस कोई विवाद नहीं आपसी। तो विद्यालय में ए बी एस ए से मैंने अवगत कराया, बी एस ए से अवगत कराया सर इस संबंध में, और एफ I R भी की, लेकिन उसमें कुछ एक्शन ही नहीं हुआ।
दो, दो मोबाइल की लाइट।
हेलो।
आज आज कहीं हम हैं, बिजी थे तो लाइट ही आज गायब हो गई।
हाँ।
जब सवाल करो तो बड़े गंभीर होते हैं मसले।
अच्छा सर।
मैं सीधा विक्रम सिंह के पास जाऊं, उससे पहले तारकेश्वर साई जी से। मनीष जी बात आपकी सुनिए, मैं कुछ कहूंगा और अधिकारियों से भी बातचीत करूंगा। साई जी, न्यूनतम वेतनमान केंद्र सरकार ने लागू कर दिया है। अब देखना यह है कि इस न्यूनतम वेतनमान को योगी सरकार लागू कर पाएगी कि नहीं। और आप समझ रहे होंगे कि बहुत गंभीर सवाल है। डबल इंजन की दुहाई देने वाली सरकार क्या डबल बार बहन करेगी? और न्यूनतम वेतनमान जो इस बार सरकार ने लागू किया वो चौबीस हजार पांच सौ से ज्यादा है। मैं समझता हूं कि अगर ये पच्चीस हजार मानदेय अनुदेशक और शिक्षा मित्र को फौरी तौर पर अभी दे दिया जाए तो कुछ आंसू पुछ जाएंगे और कुशल श्रमिक हो जाएंगे। शिक्षक नहीं होंगे फिर भी, लेकिन चलिए काम तो शिक्षणकारी करते रहेंगे। कुशल श्रमिक का काम लेकर भी, कुशल श्रमिक का काम लेकर कम से कम शिक्षा का स्तर तो बड़ा होता रहेगा, भारतीय पद्धति तो आगे जाएगी, लोगों में ये बातचीत तो आगे जाएगी, शिक्षा आगे चल रही है। साई जी,
जी नमस्कार सर, आप सभी को प्रणाम मेरा।
माननीय मोदी जी ने एक बेहतर आदेश दिया है और डबल इंजन की अगर सरकार है तो निश्चित रूप से बड़ा वाला इंजन जो सिग्नल देता है वो छोटे वाले को फॉलो करना होता है, यानी केंद्र के साथ कदम ताल करना होता है। तो हम आशावादी लोग हैं, उम्मीद करते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार भी केंद्र के उस आदेश का अनुपालन करेगी और शिक्षा मित्रों, अनुदेशकों, रसोईया, आंगनवाड़ी, आशा बहन, तमाम तमाम मानदेय कर्मी इसका लाभ पाएंगे। वैसे सरकारी सरकारी डंडा सरकार पर नहीं चलता, प्राइवेट लोगों पे चलता है, जो प्रैक्टिकल बात है। लेकिन हम इस आदेश का स्वागत करते हैं। बिल्कुल उत्तर प्रदेश से क्या पूरे देश में समस्त राज्य सरकारों द्वारा इस आदेश का अनुपालन किया, हम इसका स्वागत करते हैं। जी सर।
चलिए, बात आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन डबल इंजन की सरकार की दुहाई देकर वोट लोगे तो डबल इंजन जो घोषणा करेगा उसे लागू नहीं करोगे तो वोटर कैसे विश्वास करेगा? इंजन आपस में टकराएं, जनता का नुकसान हो, ये जनता अब बर्दाश्त नहीं करेगी। वो जनता भी अब जागरूकता जागरूक हो चुकी है। आप बताते रहिए, लोकसभा चुनाव में लोगों ने दिखा दिया है, वो तो दो तीन जगह कुछ लोग इधर से उधर हो गए, ये डबल इंजन इंजन सब ठीक हो जाते, ये दुरुस्त हो जाते, कील कांटे भी दुरुस्त हो जाते। पिछले कई वर्षों से अगर चुनाव को लेकर बातचीत हो, चुनावी प्रक्रिया की बातचीत की जाए, तो ऐसे मामला उलझा के रख दिया है कि कोई किसी की सुन नहीं रहा है। विधायक शिकायत कर रहे हैं, सांसद शिकायत कर रहे हैं, आप सरकार के साथ मिलकर अच्छा काम करना चाहते हो, सब शिकायत कर रहे हैं। फिर आखिर कौन लोग हैं जो सरकार के साथ अच्छे व्यवहार में बात कर रहे हैं? विक्रम सिंह, विक्रम सिंह, विक्रम सिंह मुझे सुन पा रहे हैं?
जी।
विक्रम सिंह,
जी सर, जी सर, प्रणाम।
विक्रम सिंह, Modi Sarkar ने आज न्यूनतम वेतनमान चौबीस हजार से ज्यादा लागू कर दिया, वो कुशल श्रमिक का है। मैं तो समझ रहा हूं सरकार को तुरंत लागू कर देना चाहिए और ये बड़ा दिल दिखाते हुए शिक्षा मित्र अनुदेशक के खाते में इसी महीने क्रेडिट कर देना चाहिए। समझा जाएगा कि सरकार वास्तविक संवेदनशील है और चिंतित है।
सर आपका बहुत बहुत आभार और आदरणीय सुरेंद्र दुबे सर को भी कोटि कोटि प्रणाम, आदरणीय शाही जी को भी सादर प्रणाम। सर हम तो कुछ सवाल रखना चाहते हैं और आपके चैनल के माध्यम से इस देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जी से, इस प्रदेश के आदरणीय मुख्यमंत्री योगी जी से कुछ सवाल रखना चाहते हैं, कुछ सवाल का उत्तर चाहते हैं और हम जानना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश का अनुदेशक किस श्रेणी में आता है। हमको इस देश के प्रधानमंत्री जी बताएं, इस देश के मुख्यमंत्री जी बताएं। अभी मैं देख रहा था, आज सवेरे का पेपर पढ़ रहा था और कल रात में न्यूज देख रहा था, तो भारत की सरकार ने चार प्रकार, एक अकुशल, अर्धकुशल, कुशल और उच्च कुशल, ये चार प्रकार के भागों में डिवाइड किया है। हम पूछना चाहते हैं, हम जानना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश का अनुदेशक अकुशल में आता है कि अर्धकुशल में आता है कि कुशल में आता है कि उच्च कुशल में आता है, क्योंकि इस देश के प्रधानमंत्री जी ने जो कल लागू किया है, अकुशल को सात सौ तिरासी रुपया प्रतिदिन, सात सौ तिरासी रुपया, जरा ध्यान दीजिएगा, अर्धकुशल को अर्धकुशल को सात सौ तिरासी रुपया प्रतिदिन मिलता है, मिलने की उन्होंने घोषणा की है, और महीने में बीस हजार तीन सौ अंठावन रुपया। अर्धकुशल की बात हो रही है अभी, और कुशल की बात हो रही है, और अर्धकुशल को आठ सौ अड़सठ रुपया प्रतिदिन और महीने में बाईस हजार पांच सौ अड़सठ रुपया महीना। अब आइए कुशल पे, कुशल को नौ सौ चौवन रुपया प्रतिदिन और महीना जाने चौबीस हजार आठ सौ चार। और उसके बाद एक नई परंपरा मोदी जी ने शुरू किया है, उच्च कुशल, जिसको एक हजार पैंतीस रुपया प्रतिदिन और महीना भर जानना चाहेंगे तो छब्बीस हजार नौ सौ दस। अब मैं पूछना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश का अनुदेशक कुशल में आता है कि अर्ध कुशल में आता है कि उच्च कुशल में आता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश का अनुदेशक को तो तीन सौ रुपया प्रतिदिन मिलता है और इससे पहले इस देश के प्रधानमंत्री जी ने अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार सत्रह को भी आठ सौ रुपया प्रतिदिन की घोषणा की थी, मतलब चौबीस हजार रुपया महीना। मैं आपके चैनल के माध्यम से जानना चाहता हूं, मैं आपके चैनल के माध्यम से इस देश के प्रधानमंत्री जी से, इस प्रदेश के मुखिया योगी जी से जानना चाहता हूं कि भारत में मोदी जी बताएं कि इस देश में कितने ऐसे राज्य हैं जहां पर अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार सत्रह को आपने जो आदेश दिया था चौबीस हजार का, इस देश में कितने ऐसे राज्य हैं और कितने ऐसे जनपद हैं जहां पर चौबीस हजार मिल रहा है। क्या उसका पालन हुआ?
क्या उसका पालन इस देश में हुआ? और यदि इस देश में उसका पालन हुआ होता तो आज उत्तर प्रदेश का अनुदेशक दर दर की ठोकरें नहीं खाता। आज उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों की आंखों से खून के आंसू नहीं बहते। आज उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों की जो पीड़ा है वो आपके चैनल पे आकर अपनी पीड़ा को व्यक्त नहीं करते, लेकिन केवल घोषणा कर देना, केवल राजपत्र जारी, मैं जान ये भी राजपत्र कुछ दिन में जारी होगा, केवल राजपत्र जारी कर देना। और परसों दिल्ली के मुख्यमंत्री ए, जो नई मुख्यमंत्री बनी है उन्होंने घोषणा की और उसके बाद मोदी जी ने घोषणा कर दिया। अच्छी बात है, हम स्वागत करते हैं आदरणीय मोदी जी के इस निर्णय का, लेकिन मोदी जी से यह भी गुजारिश करेंगे कि मोदी जी कृपया करके इसको सबसे पहले जहां जहां आपकी सरकार है, और उत्तर प्रदेश में तो आपकी दूसरी बार सरकार बनी है, तो आप सबसे पहले उत्तर प्रदेश में लागू करवा दीजिए। आप उत्तर प्रदेश, हमको उच्च कुशल न मानिए, छोड़िए उच्च कुशल कहाँ गया नहीं मालूम, हमको जो सबसे आपकी निम्न श्रेणी है अर्ध कुशल, कम से कम अर्ध कुशल का तो दे दीजिए। सात सौ तिरासी रुपया प्रतिदिन जो आप दे रहे हैं, देने की घोषणा किए हैं, न जाने पता नहीं कितने राज्यों में मिलेगा, कितने जनपदों में मिलेगा, कौन ऐसा देश का भाग्यशाली होगा जिसको ये सात सौ तिरासी रुपया और एक हजार पैंतीस रुपया मिलेगा। हमें तो लगता है कि आने वाला समय में पता नहीं, हम तो भगवान से, ईश्वर से प्रार्थना करेंगे कि ये नियम मोदी जी ने जो बनाया है वो लागू हो और सर्वप्रथम उत्तर प्रदेश में लागू हो। और हमको कम से कम, हम एक हजार पैंतीस की चाहत अभी नहीं कर रहे मोदी जी, हमको जो न्यूनतम है सात सौ तिरासी रुपया वही आप हमको दे देते तो हम आपका शुक्रगुजार होते और योगी जी का शुक्रगुजार होते। लेकिन आप जानते हैं अभी डबल इंजन की बात हो रही थी, अच्छी बात है, डबल इंजन मोदी जी का जो आदेश आता है, योगी जी सिर्फ जो भारत सरकार लिखा होता है ना उसको बदल के उत्तर प्रदेश सरकार कर देते हैं, और जो नीचे मोदी जी का साइन होता है उसको बदल के Yogi Adityanath कर देते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री। लेकिन वो कहाँ करते हैं, वो कहाँ करते हैं, इस बात पे भी हमको आपको ध्यान देना पड़ेगा। जब उनके हित की कोई बात होती है तब वो नियम बदलता है, लेकिन जब अनुदेशकों के हित की बात होती है, संविदा कर्मियों के हित की बात होती है, तब वो आदेश लागू नहीं होता। और यदि वो आदेश लागू होता तो अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार सत्रह को ही इस देश के प्रधानमंत्री जी ने चौबीस हजार की घोषणा की, लेकिन आज तक उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों को चौबीस हजार तो छोड़ दीजिए, जो इस देश के सातवां वेतन आयोग में जो अट्ठारह हजार न्यूनतम मानदेय है वो भी नहीं मिला। हम अट्ठारह हजार को भी छोड़ दे तो दो हज़ार सत्रह में योगी जी ने जो घोषणा किया था सत्रह हजार देने को, और उन्नीस मई दो हज़ार सत्रह को भारतीय जनता पार्टी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट हुआ था कि उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों के अच्छे दिन आ गए, हम इनको सत्रह हजार देने देने जा रहे हैं। वो भी बात को हम छोड़ देते हैं। एक जून दो हज़ार अठारह को इटावा की रैली में मुख्यमंत्री जी ने रैली किया था और सार्वजनिक सभा में कहा था हम उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों के मानदेय को बढ़ाने जा रहे हैं। तीन जुलाई दो हज़ार अठारह को भदोही की रैली में माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा था हम उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों के मानदेय को बढ़ाने जा रहे हैं। तेईस जुलाई दो हज़ार अठारह को हाथरस की रैली में माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा था हम उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों के मानदेय को बढ़ाने जा रहे हैं। और ये ट्वीट है, ये योगी जी का ट्वीट है। मैं कोई भी बात हवा में नहीं बोलता, मैं जो भी बात बोलता आपके चैनल पे उसका हमारे पास प्रूफ होता। ये योगी जी का ट्वीट है। योगी जी ने एक जून दो हज़ार अठारह को ट्वीट किया, योगी जी ने तेईस जुलाई दो हज़ार अठारह को ट्वीट किया और कहा उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों के मानदेय को बढ़ाने जा रहे हैं। और उसके बाद पंद्रह जुलाई दो हज़ार उन्नीस को जहां मानदेय बढ़ाने की घोषणा हो रही थी, आठ हजार चार सौ सत्तर से ना जाने कहां तक ले जाते। पंद्रह जुलाई दो हज़ार उन्नीस को एक घोषणा होती है कि उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों को जो आठ हजार चार सौ सत्तर मिल रहा था उसको घटाकर उत्तर प्रदेश की सरकार सात हजार कर देती है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि नियम तो बनते हैं, इस देश में बहुत सारे नियम बनते हैं, लेकिन कितने नियम का पालन होता है? हाँ, पालन होता है। कहाँ पालन होता है? जब इनके हित की कोई बात होती है तो वो उसका पालन होता है। लेकिन हम शुक्रगुजार हैं इस समय उत्तर प्रदेश के जो हमारे एम एल सी हैं, चाहे आदरणीय श्रीचंद शर्मा जी हो, चाहे आदरणीय बाबूलाल तिवारी जी हो, चाहे उत्तर गोरखपुर के आदरणीय देवेंद्र प्रताप सिंह जी हो, चाहे लखनऊ के उमेश द्विवेदी जी हो, और डिप्टी सी एम केशव मौर्य जी को भी हम धन्यवाद देना चाहेंगे। अभी इक्कीस तारीख को बैठक हो रही थी और उस बैठक में केशव मौर्य जी ने कहा कि अठारह हजार से कम का मानदेय का प्रस्ताव लेकर मत आना। और अब तो मोदी जी ने छब्बीस हजार से ऊपर कर दिया। अरे छोड़िए छब्बीस हजार, पता नहीं कहां जाएगा, कब आएगा। आप जो अठारह हजार की बात कर रहे हैं उसी को लागू कर दीजिए ना उत्तर प्रदेश का अनुदेशक। हालांकि हम तो नियमितीकरण की बात करते हैं, क्योंकि मोदी जी ने ही उनतीस जुलाई दो हजार बीस को इस देश में नई शिक्षा नीति लेकर आए थे मोदी जी, और अनुदेशकों के सारे विषय को मुख्य विषय बनाते हुए अस्थायी अध्यापक रखने की बात कहे थे मोदी जी। लेकिन पालन कितना होता है? इस देश में नियम बनते हैं लेकिन नियम का पालन कितना होता है, महत्वपूर्ण यह है। हम स्वागत करेंगे यदि इस देश के मुख्य देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जी, इस प्रदेश के मुखिया योगी जी लागू कर दे, हम आपके चैनल के माध्यम से उनका शुक्रगुजार रहेंगे।
चलिए चलिए विक्रम सिंह विक्रम सिंह अभी आए।
उत्तर प्रदेश का चौबीस हजार सात सौ इक्यासी अनुदेशक योगी जी का शुक्रगुजार होगा और आने वाले समय में योगी जी इसको लागू करें, उत्तर प्रदेश का सारा अनुदेशक आपका जय जयकार करेगा। लेकिन पहले इसको लागू करना पड़ेगा, केवल घोषणा हवा हवाई बातें नहीं होनी चाहिए। जी सर।
चलिए चलिए ठीक है सुरेंद्र सर, कुछ भी हो, अभी कुछ शिक्षा मित्र अनुदेशक लिख रहे थे, सुरेंद्र सर बताएं कि अभी केशव प्रसाद मौर्य के नेतृत्व में एक बैठक हुई। बैठक में पूरे उत्तर प्रदेश के सभी उन एम एल सी को शामिल किया गया, विधान परिषद सदस्यों को। आप जानते हैं ये सरकार की बैठक होती है और इसमें विस्तृत विचार होता है। उनमें सभी पूरे प्रदेश के शिक्षक विधायक, स्नातक क्षेत्र के विधायक यानी अठारह से ज्यादा एम एल सी बुलाए गए। क्योंकि सदन के नेता केशव प्रसाद मौर्य हैं तो उनकी अध्यक्षता में हुई और विधान परिषद के सभापति रहे। विधान परिषद में इस, इस बार बड़ी तादाद में विधान परिषद सदस्यों ने अनुदेशक और शिक्षा मित्र का मुद्दा उठाया तो बैठक हुई। बैठक में यह बातचीत हुई। लगातार दो BJP के एम एल सी अभी तीन दिन लगातार हमारे साथ स्क्रीन पर थे। ये सब आपका आशीर्वाद है कि सब लोग जुड़ते हैं और इसमें सबसे बड़ा सहयोग अनुदेशक शिक्षा मित्र का है कि अब उनका दबाव सरकार पर आ रहा है कि आइए और हमें जवाब दीजिए। मैं तो फिर कह रहा हूं, जिस दिन एक लाख पचास हजार की संख्या Live में जुड़ी उस दिन सरकार खुद आएगी कि प्रोग्राम रोका जाए और आपका काम किया जाए। अभी से नहीं, बहुत दिन से कहते आ रहे हैं, लेकिन इस सब के बावजूद कल जब दो दिन आए तो मैंने उनसे आराम से बात कर ली। वो कह रहे थे कि मेरी बातचीत हो गई है, सरकार में हम पॉजिटिव हैं। तो मुझे लगा कि नेगेटिव बात करने से बात भी खराब होती है, ज्यादा सवाल तीखे ना किए जाए, लोगों को कुछ मिल जाए। मेरा और कोई इसमें लालच नहीं है कि वो आ गए तो हमने कुछ नहीं सवाल किया। मेरा काम है कि आपको कुछ मिल जाए, कुछ भी मिल जाए। तो सुरेंद्र सर, अभी जो बात है कि डबल इंजन, दोहरी सरकारें, शिक्षा को लेकर सरकार फिक्रमंद नहीं, और शिक्षा ही सब कुछ राष्ट्र का, राज्य का, देश का निर्माण करती है। ऐसे में क्या है सरकार की अगली तैयारी क्या है? क्या शिक्षा विहीन कर दिया जाएगा? पढ़ोगे लिखोगे नहीं और फिर कोई सवाल ही नहीं करोगे, तुम भी मस्त और हम भी मस्त।
जी सुकुमार जी, आपने बहुत अच्छी बात उठाई कि शिक्षा के बारे में क्या सोचते हैं। देखिए, अगर पढ़ लिख जाएंगे ज्यादा लोग, जितने पढ़ गए वही समस्या किए हुए हैं। हम आप भी दुर्भाग्य से पढ़ गए तो सवाल उठा रहे हैं, नहीं पढ़े लिखे होते तो कहीं मंदिर बाहर बैठ करके जय जय सिया राम कर रहे होते और लोगों को बता रहे होते कि देखिए भाजपा वो सरकार है, वो पार्टी जो भगवान को लाई।
तो हमारा इस, इस डबल इंजन सरकार में बहुत ज्ञान भी बढ़ा। जितना हमने पढ़ा लिखा उसमें तो पता चला था कि भगवान हम लोगों को लाए। अब पता चला है हमको कि एक पार्टी है वो जो हमें भगवान को लाई। और क्या क्या मजाक होते हैं। आजकल एक भाजपा का सदस्यता अभियान चल रहा है जिसमें जो लोग ऑलरेडी सदस्य हैं उनको ही सदस्यता दिलाई जा रही है। और उसको बड़ी गंभीरता से मैंने आज सुबह ही लिया कि हमारे एक एम एल सी मित्र ने जो भाजपाई हैं हमको व्हाट्सएप पर भेजा कि आदरणीय, मैं भाजपा का दोबारा सदस्य बन जाने पर गर्व महसूस कर रहा हूँ। तो मैं तो सर पकड़ के बैठ गया कि जब पहली बार बने थे तो क्या शर्म महसूस हो रही थी
तो आप तो बन गए सदस्य,
हैं? तो हम हमको बड़ी शर्म हुई कि भाई पहली पहली बार ये जो है शर्म महसूस क्या कर रहे थे जो आप गर्व महसूस कर रहे हैं।
आप तो बन गए
फिर मुझे याद आया कि हाँ, मुख्यमंत्री से लेके सबको दोबारा सदस्य बनाया गया। ये वैसे ही है कि अब हम लोगों को जैसे कोई ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन का कॉलेज मिला के फिर सर्टिफिकेट दे कि देखिए आप पास हो गए, तो हम तो उसको कहें क्या मूर्खता की बात करते हो। लेकिन ये लोग डबल इंजन वाले हैं और डबल इंजन सब दो हज़ार चौदह से आए, इसके पहले सारी ट्रेनें सिंगल इंजन से चल रही थी और बड़े अच्छे ढंग से चल रही थी, बड़ी बड़ी ऊंचाई चढ़ जाती थी, पहाड़ी चढ़ जाती थी, कोई दिक्कत नहीं होती थी। ये जब से डबल इंजन सरकार आई है ये अठारह हजार पर नहीं चढ़ पाती, बाईस हजार पर नहीं चढ़ पाती, सात हजार पर उसका इंजन खराब हो जाता है, दस हजार पर उसका इंजन खराब हो जाता है। तो यार इससे तो सिंगल इंजन वाली सरकारें अच्छी थी। अभी आपने कहा शुरुआत में अपने प्रस्तावना में कि कहा जाता है भाई आपने हमारा नमक खाया है, आप तो हमको वोट देंगे ही। अब नमक से बाद लड्डू तक पहुंच गई कि अगर आपने हमारा लड्डू खाया है तो पहले तो आपको प्रायश्चित करना होगा। और मुझे पता नहीं, हमने बहुत से धर्म ग्रंथ पढ़े हैं, लड्डू खाने के पाप का क्या प्रायश्चित होता है ये मैंने नहीं पढ़ा।
अब आप शिव कुमार जी ज्यादा हमसे पढ़ते लिखते हैं, ये युवा हैं हमारी तुलना में, तो जब पढ़ के बताइएगा कि अगर गलत लड्डू खा ले तो इसका प्रायश्चित कैसे होता है, क्योंकि बाकी जो पुराणों उसमें यदा कदा गाय हत्या फलाने कुछ मिलता है, हालांकि मैं उन सबको कोई महत्व नहीं देता, लेकिन लड्डू खाने का क्या प्रायश्चित होगा और चुनाव में हरा देने का क्या प्रायश्चित। दो यक्ष प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं। अयोध्या वालों ने भाजपा को हरा दिया, अब वहां के लोगों की हालत ये हो गई है, जो अकुशल श्रमिक की बात कर रहे हैं, कोई लड्डू बेचता था, कोई फल बेचता था, कोई प्रसाद बेचता था, उनसे कोई खरीदता नहीं है। और जो बाहर से आता है उसको बताया जाता है कि देखो वहां नहीं खरीदना, ये सब हिंदू विरोधी लोग हैं। अब ये हिंदू विरोधी लोग राम की नगरी में कैसे इकट्ठा हो गए? ये सब काम डबल इंजन की सरकार में हो सकता है, क्योंकि सिंगल इंजन में तो इस तरह की कभी व्यवस्था नहीं आई, चाहे हमने राम को माना या नहीं माना। राम को मन आया उल्टा सीधा कह दिया या प्यार से भजन गा दिया, किसी स्थिति में हमारी ये स्थिति नहीं आई। अभी पता चला कि वो जो तिरुपति में लड्डू में कुछ गड़बड़ी हो गई, गुजरात की लैब के कथनानुसार वो कहा गया कि अयोध्या में भी लड्डू बटे। अब मंदिर प्रशासन सफाई दे रहा कि नहीं, हमने वो लड्डू नहीं बांटे, जिन लोगों ने बांटे उनको पाप लगेगा, वो खाएंगे और प्रायश्चित करें। और अब उन्होंने कह दिया कि मंदिर में लड्डू का प्रसाद ही नहीं चढ़ेगा, इलायची दाना, मतलब जो थोड़ी बहुत चोरी छिपे भी पेट की आग बुझा लेने की वहां के लोगों की स्थिति, वो भी छीनने के लिए इलायची दाना। अब इलायची दाना तो आप जानते हैं भाई बहुत सस्ता भी होता है, पैकेट्स में बन के आता है, तो वहाँ कोई अयोध्या में तो बनाता नहीं होगा, और बनाएगा भी तो उससे क्या होगा। ऐसे लोगों से आप पूछ रहे हैं कि बाईस हजार जो कहा है देंगे कि नहीं देंगे। मुझे आपकी बुद्धि पर भी तरस आता है, छोटी सी बात आपको समझ नहीं आ रही है। जब पिछले चौदह से लेके अब चौबीस आगे दस साल हो गए, जो बात कहते नहीं कहते, अब आप हमसे पूछ रहे हैं कि सुरेंद्र भाई आप बताइए कि देंगे कि नहीं देंगे, हमें तो मालूम ही नहीं देंगे। अभी आपने अपने अनुदेशक साथी का गुस्सा देखा और स्वाभाविक है, जब कभी मैं देखता हूँ कि वो आ, मैं उनको इस बात के बधाई देता हूँ कि इतने कष्ट के बाद वो लगे हुए हैं लड़ाई में। ने आज के युग में जहाँ बड़े बड़े लोग अडानी अंबानी सबके पास बिकने के लिए हाथ जोड़े खड़े हैं, वह हमारे विक्रम सिंह अपने साथियों के सामने बिकने के तैयार नहीं है। नहीं तो मंदिर के बड़े प्रिय लोग हैं, ये गोरखनाथ मंदिर के बड़े प्रिय हैं और मुख्यमंत्री जी के भी बड़े प्रिय हैं। ये तो एक बार जाके कहने कि महाराज जैसा आप कहें तो कहें छोड़ो फिर आओ मंदिर में गद्दी संभालो, चाहे पार्टी में आ जाओ। तो है भाई इनका चरित्र तो है।
आप तो आपने तो वहां आपने तो वहां बहुत समय गोरखपुर में संपादन एक अखबार का किया, प्रतिष्ठित अखबार का, तो आपको तो वहां की ए बी सी डी पूरी पता है, गोरखपुर में क्या होता है, गोरखपुर का क्या जलवा है, गोरखपुर का क्या काम है, गोरखपुर में क्या हो सकता है, मंदिर की क्या प्रतिष्ठा है, मंदिर क्या कर सकता है।
हाँ हाँ अरे भाई वो मन, मंदिर पूरा मंदिर पूरा गोरखपुर चलाता है, आसपास पूर्वांचल चलाता है। उस मंदिर में जाने वाले एक अफसर के घर से पचास करोड़ रुपए चोरी हो गए, आपको पता है कि नहीं? मंदिर का जलवा ये है।
अब सर हमें तो उसमें से पांच लाख मिल जाते तो हमारा तो अभी बुरा वक्त टल जाता है, यहाँ तो पांच करोड़ की तो बात छोड़ दो,
ये आपको क्यों आपको क्यों मिल जाते हैं ऐसे लोगों का पैसा?
नहीं यहाँ मरे जा रहे हैं। यहाँ तो हमने, हमने, हमने तो आज आज सबसे सहयोग मांगा है, सबसे कह रहे हैं कि जो भी साथी हमारे दर्शक हैं वो हमारा सहयोग करें, इस समय मामला फंस गया है तो हम तो सबसे सहयोग मांग रहे हैं, सरेआम मांग रहे हैं। लेकिन आप पचास करोड़
हाँ तो आप उन्हीं से आप मंदिर वा, आप मंदिर आप मंदिर वाले अफसर से ही मांग लें।
नहीं, आप पचास करोड़ की लालसा और जगा रहे हैं अंदर।
देखो पचास करोड़ तो चला गया ना, तो उत्तराखंड में था।
सर वो मंदिर मंदिर वाली स्टोरी भी आप ही के साथ सबसे प्रथम हुई है, वो मंदिर वाली स्टोरी भी पचास करोड़ की हमें ही करनी पड़ी और उसके बाद बवाल आया, साढ़े नौ बजे उन अधिकारी को ट्वीट करना पड़ा कि हम मुकदमा लिखवा देंगे जो हमारे खिलाफ खबर चलाएंगे।
जी जी
हमने किसी पर आरोप नहीं लगाया, हमने तो ये कहा कि आप पचास करोड़ की जांच होनी चाहिए कि ये क्या मसला है, किसके गए हैं, कौन ले गया, क्या सच है।
हाँ,
हमने तो ये खबर की कि आखिर पचास करोड़ का।
और नहीं, और मैं ये कहता हूँ कि अगर अगर आपका नहीं है तो सीधे सीधे आपको खंडन करना चाहिए कि ना मेरा उत्तराखंड में कोई बंगला है, ना मेरे कहीं पैसे रखे थे, ना कहीं पचास करोड़ गए। खबर तो यह है कि पुलिस को गुप्त रूप से लगाया गया और ये भी खबर है कि कुछ पैसा उसमें मिल गया है, ऐसा चर्चा में है, मुझे पता नहीं कि मिला कि नहीं मिला।
चलिए चलिए सर,
तो उस इतने इतने, इतने प्रतापी गोरखनाथ मंदिर में इनकी एंट्री डायरेक्ट थी, अब पता नहीं है कि नहीं।
और अभी भी बेचारे कहते हैं, इनकी सद्भावना देखिए कि अगर आप करा दे तो हम आपका जयकारा करेंगे।
चलिए सर, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि मंदिर का तो मैं सीधा शाही जी के पास पहुंच लेता हूं। शाही जी भी गोरखपुर से हैं, शिक्षक संघ के नेता हैं। शाही जी, अब तो सरकार को इनकी बात सुन के इनका एक विधिवत मानदेय अगर आज की तारीख में करें तो मिनिमम मिनिमम शिक्षक का वेतन एक हजार रुपया पर डे से ऊपर होना चाहिए मिनिमम, जिससे कि उसका परिवार चल सके। अगर सरकार इसमें भी सोचने में सोच रही है, गुणा भाग कर रही है, गुणा गणित कर रही है, तो फिर मुझे नहीं लगता है कि अब भी कुछ कहने लायक बचेगा।
तो
और रही बात सरकार की, कुछ जैसे काम है, ट्रांसफर की प्रक्रिया है जो तुरंत हो सकती है, जिसमें केवल एक आदेश पारित होना है, उसके लिए भी फाइल जाएगी। कई चीजें ऐसी हैं जो गोल गोल जलेबी की तरह उलझा के रख दी गई हैं। पता नहीं, दो वर्ष से संगठन भी लगातार सर, मिल रहा है, सरकार से रोज बातचीत कर रहा है, लेकिन एक भी जलेबी सीधी नहीं निकल रही है। एकाध आदेश तो पारित हो, एकाध बात तो आगे बढ़े। सरकार के लोगों की भी तो जिम्मेदारी है कि अगर आप कोई चीज आगे बढ़ा रहे हो तो उसमें एक लाइन तो लिख दो कि फिलहाल ट्रांसफर की जो समस्या थी उसे निस्तारित किया जा रहा है और तब तक ये लागू हुआ। अब की बार अनुदेशकों के सौ बच्चों की बाध्यता का काम खत्म किया जाता है। अब की बार शिक्षा मित्रों के ट्रांसफर की प्रक्रिया पूरी की जाती है। अब की बार फला काम लागू किया जाता है। अरे एक एक करके लागू करते चले जाओ, लेकिन नहीं, कुछ भी नहीं कर रहे तो भरोसा भी नहीं बंध रहा। वो बात अलग है, शिक्षक विधायक लगातार वादा कर रहे हैं, कह रहे हैं करा के मानेंगे। हालांकि जिस हिसाब से बाबूलाल तिवारी जी ने कई बातें कही, शिक्षक एम एल सी श्रीचंद शर्मा जी ने कई बातें की, शिक्षक विधायक एम एल सी जो श्रीचंद शर्मा है वो तो BJP के शिक्षक प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष और हैं, उन्हें तो ये जिम्मेदारी दी गई है कि पूरे प्रदेश के इस शिक्षक समाज को एक मंच पर ले आइए। ये मंच से बिदक गया है और दो हज़ार चौबीस में इसने मरे की चिट्ठी पर साइन कर दिए। वो कौन पटी चिट्ठी तैंतीस सीटें लेकर हाजिर है और वो चिट्ठी खड़बड़ाहट चल रही है। आपको मालूम है कि दिल्ली से लेकर लखनऊ तक हड़कंप मचा हुआ है, आज तक उस हार का कोई जिम्मेदार नहीं बन पाया है। रोज उसमें आर एस एस बैठक कर रही है, रोज BJP बैठक कर रही है, रास्ता कुछ नहीं निकल रहा है। लेकिन उस हार पर यह मंतव्य क्यों नहीं किया जा रहा है कि शिक्षा मित्र भूख से मरा जा रहा है, वोट भी देता रहेगा, अनुदेशक भूख से मरा जा रहा है, वोट भी देता रहेगा। अरे शिक्षकों ने तो खुला ऐलान कर दिया, वोट फॉर ओ पी एस। शिक्षक क्यों करे वोट, शिक्षक क्यों करे? अरे शिक्षा मित्र आप भरोसे में ले लेते हो, कर देता है। अनुदेशक को बार बार भरोसे में ले लेते हो, वो कर देता है, नहीं करता शिक्षक। और शिक्षक ने नहीं की तारकेश्वर शाही ने ऐलान कर दिया वोट फॉर ओ पी एस। जब वोट खुले तो पहला आदेश सरकार का कैबिनेट में पास होता है कि शिक्षकों की जो पेंशन का मामला लंबित था उसे स्वीकृत किया जाता है। आपकी बल्ले बल्ले हो गई, आपकी समस्या का निजात मिल गई, लेकिन आपने ओ पी एस से अभी अपना नाता नहीं तोड़ा, आज भी आंदोलन किया। तो कुल मिला के बात यह है कि सरकारें कब तक ये जलेबी में गोल गोल घुमाती रहेंगी? क्यों नहीं खुल के बात करती, क्यों नहीं बताती कि हम, अरे आज ऐलान कर दो। ये जो लोग घबराकर मौत के मुंह में जा रहे हैं, ये आज ही मरना रुक जाएंगे, मौतें आज ही रुक जाएंगी। और बड़ी निष्पक्ष बात कह रहा हूं, आज ही मरने की खबर कल नहीं आएगी। सरकार आज ऐलान कर दे कि हम दिवाली पर आपका वेतन आपके अकाउंट में क्रेडिट कर देंगे, हमें मौका दे दीजिए। दिवाली की खुशखबरी हम आपके साथ शेयर करेंगे, आप हमें मौका दे दीजिए। सारी बात खत्म, सब कुछ खत्म। देखिए आप कैसे एकदम पूरा सिस्टम बदल जाता है, कैसे पूरा सिनेरियो बदल जाता है। और आप दस की दस विधानसभा सीटें जो उपचुनाव में, जिनके भय से आप उपचुनाव नहीं करा पा रहे हैं, दसों जीत के आ जाएंगे। ये शिक्षा मित्र अनुदेशक आपका एहसान रातों रात उतार देगा। एक एक ब्लॉक के शिक्षा मित्र दूसरे विधानसभा में जाके आपके लिए मेहनत करेंगे। और ये आपके हाथ में है कि जीतना चाहते हैं, हारना चाहते हैं। अगर ऐलान कर देंगे तो जीत जाएंगे, और हारे तो समझ लेना कि अगर हम ऐलान कर देते तो जीत जाते। अब आप तय कर लीजिए, मैंने तो मुख्यमंत्री जी को बता दिया, और यह भी बता दूं कि पूरी तरीके से प्रोग्राम को सरकार बात कर रही है, समझ रही है। और इसीलिए बार बार कह रहा हूं कि दिखा दीजिए संख्या बल। लोगों को भरोसा नहीं हो रहा है कि अभी भी शिक्षा मित्र आंदोलनरत है, शिक्षा मित्र अपनी आवाज के लिए काम कर रहा है। शाही जी,
जी, हमारा अपना ये मानना है कि उत्तर प्रदेश का संविदा कर्मी जो है, जो अनुदेशक है, शिक्षा मित्र है, रसोईया है, आंगनवाड़ी है, आशा बहू है और स्वास्थ्य विभाग में तमाम तमाम अन्य विभागों में, इन पे शनि की साढ़े साती चल रही है सर। और एक सकारात्मक बात बताऊं तो साढ़े सात साल सरकार के पूरे भी हो गए, यानी उनकी साढ़े साती कटने वाली है और उनके अच्छे दिन आने वाले। मोदी जी ने मिनिमम चौबीस हजार पच्चीस हजार बताया, तीस हजार बताया, उतना मत करिए। कम से कम जो उप मुख्यमंत्री जी केशव मौर्य जी ने मिनिमम अठारह हजार की बात की थी, उसको अमली जामा पहना दीजिए। उत्तर प्रदेश का संविदा कर्मी आपके साथ है, कदम ताल करेगा आपके साथ।
शाही जी, शिक्षा मित्र कह रहे हैं कि केवल वो ऐलान कर दें, हमें जनवरी में दे दें, लिखित दे दें, ऐलान कर दें, जनवरी में दे दें, हमें स्वीकार है, क्योंकि भरोसा बिना ऐलान के अब नहीं होगा।
जी आप, आपकी आवाज है। मैं आपको राज की बात बताऊं, राज की बात बताऊं, विक्रम जी ने कहा है अभी कि ऐलान तो कई बार हुए हैं कि सत्रह हजार करेंगे, अठारह हजार करेंगे, इतना कर देंगे, उतना किया क्या?
आप ये
अब बिना निर्णय किए, बिना खाते में पैसा आए कोई भरोसा करने वाला नहीं है। आप आदेश करिए और मानदेय उस हिसाब से जारी करिए खाते में, तब चुनाव आपके पक्ष में जाएगा, वरना ये चुनाव आपके पक्ष में जा नहीं रहा है। मिश्रा जी, तीखी बात कर रहा हूं। दस बटा दस बात करने वाले जीरो पे सिमटेंगे अगर ये आदेश नहीं किए तो। अरे जो खुद मर रहा है उसको क्या मारोगे, क्या मारोगे उसको? और जो ठान लिया कि हमको मरना ही है, आपके साथ कुछ भी कर सकता है। तो इसको समझने की जरूरत है सरकार को, और स्थिति को संभालने की जरूरत है। बात कैसे समझ में लोगों के नहीं आता कि नौ हजार दस हजार में किसी का पेट पर्दा चल पाएगा क्या? कल मैं अभी सब्जी खरीदा सर, आठ सौ दस रुपए की सब्जी खरीदा, और इच्छा थी लेने की, हमने कहा इतना हो गया बहुत है, लेकिन वो सब्जी कितना था सर? दस किलो भी नहीं था, दस किलो भी नहीं था, जिसमें ढाई किलो आलू, ढाई किलो प्याज था, बाकी पांच किलो सब्जियां थी और पांच के अंदर ही थी, और आठ सौ दस रुपए में दिया। ये स्थिति है महंगाई की।
सौ रुपया का आलू हो गया, डेढ़ सौ रुपया का तो प्याज, तीन सौ रुपया का तो यही दो सब्जी हो गई। उसके बाद
अब बाकी नेनुआ हो गया, करैली हो गया, ये क्या नाम है, भिंडी हो गया।
पचास साठ सत्तर रुपया किलो टमाटर है, और सब्जियां कोई सौ रुपया से कम सब्जी नहीं है, लोगे क्या?
तो वही मैं कह रहा हूँ, आखिर महंगाई थोड़ा देखो भाई, जो अधिकारी हैं हमारे, प्रमुख सचिव हैं, मुख्य सचिव हैं, उनको भी सब्जी, वो भी सब्जी खाते होंगे। अब पता नहीं अपने सब्जी खरीदवाते हैं नहीं खरीदवाते हैं, उसका लेखा जोखा लेते हैं कि नहीं लेते हैं। हालांकि नहीं, माननीय बाबूलाल तिवारी जी ने खूब समझाया लोगों की सब्जी नहीं तुम्हारी हो पाएगी नौ हजार दस हजार में।
नहीं, उन्होंने अधिकारियों से सवाल किया है सीधे सीधे, और उन्होंने यह भी कहा है कि हम लोग मेजा थपथपा के अपना वेतन बढ़ा लेते हैं। और इस बात के लिए मैं धन्यवाद केशव प्रसाद मौर्य जी को भी दे रहा हूं कि उन्होंने भी यही सवाल किया कि पिछले सात वर्ष में हमारा कितने बार वेतन बढ़ा।
सही बात है, जो सही है सही।
उन्होंने अधिकारियों से पूछा कि प्रमुख सचिव जी आप बताइए, शिक्षा निदेशक जी आप बताइए, आपका कितनी बार इंक्रीजमेंट हुआ इन सात वर्षों में, क्यों नहीं इनका इंक्रीजमेंट हुआ? बड़ी गंभीर टिप्पणी थी और ऐसी टिप्पणी पर सरकार को सोचना के लिए विवश कर दिया। और सरकार खामोश होकर अगर बैठी रहेगी तो सब समझते हैं। जी शाही जी,
हर छ हर छह महीने पे महँगाई बढ़ता है, हमारा भी बढ़ता है। हर छह महीने पे बढ़ता है, साल में इंक्रीमेंट लगता है। तो ये सब स्थिति ठीक नहीं है, कम से कम अपने ऊपर उसको लेके देखिए। ये आठ हज़ार नौ हज़ार बहुत कम होता है सर और पचास हज़ार भी कम है आज के महँगाई के दौर में। लेकिन हम ये नहीं कह रहे पचास हज़ार आप कर दीजिए, आप अठारह ही हज़ार करिए ना, शुरुआत तो करिए कम से कम, गाँठ तो खोलिए कम से कम पहले। जो गाँठ बाँध के रखे हैं साढ़े सात साल से उसको खोलिए तो पहले। जी सर।
चलिए बिल्कुल शाही जी आपने ठीक कहा। विक्रम सिंह, नपी तुली भाषा में इस जो सरकार का आदेश है इस पर आपका क्या विचार है? और मैं अपने सभी दर्शकों से एक अनुरोध कर रहा हूं कि इस समय special coverage news कुछ आर्थिक संकट के दौर से गुजर रहा है, ऐसे में जो भी साथी यथासंभव सहयोग कर सकते हैं वो करें, बड़ी मेहरबानी होगी। और उनका ये सहयोग, ये आवाज यूं ही आगे बढ़ाने में निरंतर सहयोग होगा और ये सहयोग इसी तरीके से शिक्षा मित्र, अनुदेशक, संविदा कर्मी सबकी आवाज को बुलंद करता रहेगा। जी विक्रम सिंह।
जी सर, मैं मैं तो इस बात से सहमत हूं। अभी जो आप घोषणा की बात कर रहे थे सर, घोषणा तो अभी जैसा शाही जी कह रहे थे, मैं तो योगी जी का ट्वीट अभी आदरणीय देवेंद्र प्रताप सिंह जी जो गोरखपुर फैजाबाद के एम एल सी हैं, उन्होंने पिछले दिनों हमारे पास फोन किया था और पूछा कि वो जो योगी जी का ट्वीट है वो जरा मुझे भेज दीजिए, और कब का ट्वीट है, किस डेट का ट्वीट है, उन्होंने क्या कहा, वो ट्वीट सहित मुझे भेज दीजिए। मैंने वो ट्वीट भेजा था। तो मानिए, यहाँ तो मानिए मुख्यमंत्री जी का ट्वीट है, भारतीय जनता पार्टी जिसकी सरकार है उसकी ट्वीट है, और अनुदेशकों के खाते में तो आठ हजार चार सौ सत्तर रुपया आ गया था, उसकी भी रिकवरी हुई है। मतलब जो हम खर्च कर चुके थे, सब्जी खरीद चुके थे, दाल खरीद चुके थे, चावल खरीद चुके थे, गाड़ी में पेट्रोल भरा चुके थे, वो नौ महीने का पैसा हमारे अकाउंट से वापस लिया गया, मतलब रिकवरी हमारी हुई। तो विश्व के इतिहास में ये तो पहली ऐसी सरकार है जो रिकवरी की है। तो जब रिकवरी कर सकती है, और अभी आप कह रहे हैं कि घोषणा कर दीजिए जनवरी में देंगे, अब इन घोषणाओं से सर काम नहीं चलने वाला है। मोदी जी का अट्ठाईस अगस्त का है ना चौबीस हजार, मैंने आपसे पूछा ना कि इस देश में कितने ऐसे राज्य हैं या कितने ऐसे जनपद हैं या कौन सा ऐसा व्यक्ति है जिसको चौबीस हजार मिल रहा। हमें तो नहीं लगता कि इस पूरे देश में।
विक्रम सिंह, मैं मैं एक मिनट रोक विक्रम सिंह मैं एक मिनट रोकूंगा। मेरे ये दोनों नंबर आपके सामने स्क्रीन पर हैं, पेटीएम का नंबर है और जीपे का नंबर है। जीपे का नंबर थोड़ा गड़बड़ हो गया, उसे मैं सही कर दूंगा अभी। इन किसी भी नंबर पर आप सहयोग कर सकते हैं। जी विक्रम सिंह।
जी मैं आपकी बात से सहमत हूं और जो भी साथी हैं अनुदेशक साथी हमारे, जो भी संभव हो वो सहयोग करें, आप सबसे निवेदन है। तो मैं वही सर कह रहा था कि इस देश में कितने ऐसे राज्य हैं जहां किसी भी व्यक्ति को चौबीस हजार मिल रहा। मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसा इस देश का वो व्यक्ति होगा जिसको चौबीस हजार मिल रहा होगा, और चौबीस हजार अभी मिला नहीं, और इधर ये घोषणा हो गई कि अब एक हजार पैंतीस मिलेगा। तो घोषणा करना तो बड़ा आसान है, लेकिन उसका पालन करना, उसकी मॉनिटरिंग करना, इस चीज को मोदी जी को पता करना चाहिए। और आप तो कहते हैं हम जनता के सेवक हैं, जनता के प्रतिनिधि हैं, जनता की बात करते हैं, तो मोदी जी को इस बात को इस देश के लोगों से मन की बात में मन की बात में पूछनी चाहिए, लोगों के भी मन की बात सुननी चाहिए और पूछनी चाहिए। इस देश के लोग बताएं कि अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार सत्रह को जो हमने चौबीस हजार किया था वो आज तक इस देश में कितने लोगों को मिल रहा है। और उसके बाद आप अपने छब्बीस हजार की बात आप, आप कर दी, एक हजार पैंतीस प्रत्येक दिन की बात कर दी, छब्बीस दिन देंगे, चार रविवार आपने हटाया, अच्छी बात है, चलिए चार रविवार वो काम नहीं करता आपने हटा दिया, कोई बात नहीं, लेकिन कितने लोगों को मिलेगा ये तो आपको श्योर करना पड़ेगा। कौन ऐसा व्यक्ति है जिसको ये मिल रहा है या भविष्य में मिलेगा। केवल घोषणा कर देने से हमें नहीं लगता है कि ये नियम कानून का पालन है। घोषणा करने के साथ साथ उसका फीडबैक लेना चाहिए, उसकी मॉनिटरिंग करनी चाहिए और पता लगाना चाहिए। और सरकार के पास तो इतने सारी व्यवस्थाएं हैं, ई डी है, सी बी आई है, न जाने पता नहीं कौन कौन सी व्यवस्था है, वो पता कर सकती है कि किस व्यक्ति को चौबीस हजार मिल रहा है, या अब जो हम करने जा रहे हैं छब्बीस हजार रुपया वो मिल रहा है, अभी चौबीस हजार मिला नहीं, छब्बीस हजार की बात आ गई, तो अठारह हजार भी नहीं मिल रहा है। अठारह हजार भी किसी संविदा कर्मी को जो सातवां वेतन आयोग दो हजार सोलह में मोदी जी ने लागू किया था, मोदी जी ने दो हज़ार सोलह में सातवां वेतन आयोग लागू किया था, जिसका न्यूनतम मानदेय वेतन अठारह हजार था। मैं तो पूछना चाहता हूं, इस देश में कितने ऐसे राज्य हैं, कितने ऐसे जनपद हैं और कौन सा वो भाग्यशाली व्यक्ति है जिसके खाते में अठारह सौ रुपया जाता है? शायद कोई नहीं, कोई वो ऐसा व्यक्ति नहीं है, इस देश का सौभाग्यशाली व्यक्ति नहीं है जिसके खाते में अठारह हजार जाता हो। और केशव मौर्य जी ने अठारह हजार की बात की है, मैं धन्यवाद देना चाहूंगा आदरणीय केशव प्रसाद मौर्य जी को। और केशव मौर्य जी को भी इस बात की जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी कि आपने यदि अठारह हजार की बात की है तो आपको भी ये शोर कराना पड़ेगा कि उत्तर प्रदेश के अनुदेशकों को और उत्तर प्रदेश के शिक्षा मित्रों को और उत्तर प्रदेश के संविदा कर्मियों को कम से कम अठारह हजार की बात आपने की है तो अठारह हजार मिले। हम तो अठारह हजार की बात कर रहे हैं, हम अभी चौबीस हजार छब्बीस हजार छोड़ दीजिए, जो डिप्टी सी एम साहब ने कहा है उत्तर प्रदेश की सरकार उसी को लागू कर दे अठारह हजार, हम उसी का स्वागत करेंगे सर।
चलिए चलिए बिल्कुल। मनीष जी क्या कहेंगे, क्या अपील करना चाहेंगे आप सभी शिक्षा मित्रों से कि आपका कैसे सहयोग किया जाए, क्या मदद की जाए? मैंने भी बात की है, मैंने मैसेज दिया है, किसी को हो सकता है आपकी मदद हो, फिर भी आप क्या कहना चाहते हैं, चूंकि आप दिव्यांग हैं और मैं चाहता हूं कि आपकी अच्छे से मदद हो जाए। जी बोलिए।
मैंने सर सुनील सर को व्हाट्सएप भी किया था, पूरी डिटेल बताई, और तो उनने फ़ोन ही नहीं रिसीव किया। समस्या ये है सर कि बी एस एस साहब सुबह आठ बजते हैं तो एच एम को फ़ोन करते हैं, तो समस्या ये है दस पाँच मिनट इधर उधर होने में और जाने ले जाने में समस्या तो रहती है। तो दस बारह दिन से बहुत परेशानी हो रही है सर। और कल उसने रास्ता में घेरा है उस व्यक्ति ने। मैंने छोकर जी को अवगत करा दिया, ब्लॉक पे भी करा दिया संगठन को, लेकिन वो ऐसे ही है। अब सही बात का और सर तो फिर मीडिया वो चैनल पे शोभा नहीं देगा। तो वैसे ही है सर, कोई आगे ही नहीं आ रहा। जब हादसा होगा तब आओ तो उससे क्या फायदा है बताओ। कई बार एब्सेंट लग चुकी है। मैंने चोकर जी से कहा, वो कहे इसमें संगठन क्या करेगा। भाई संगठन ये बी एस एस ओ कहेगा, बी एस एस ओ बताएगा कि इस व्यक्ति की समस्या ये है, और वो एच एम को फोन करती है।
चलिए चलिए ठीक है, मेरा मकसद रहेगा कि आपकी मदद हो जाए। मैं कुछ अधिकारियों से बात करूंगा, उसके बाद आपको बताता हूं, अवगत कराता हूं, आपको न्याय मिला मिले इसके लिए मैं प्रयास करता हूं। बाकी प्रभु की आप स्वतंत्र।
मेरा सर मेरा सर अनुरोध है कि मेरा संपर्क सुनील यादव सर या उनसे किसी से हो। मैं सर लखनऊ जाके इस व्यक्ति पे कार्रवाई करानी है सर, ये तो जिंदा नहीं रहने देगा इस वजह से। मैं मैं अपनी पीड़ा मुझे पता है कैसे जाता हूँ मैं, कैसे नौकरी कर रहा हूँ, या फिर छोड़ दूँ। उसका मकसद है या छोड़ो घर पे बैठो, दो काम करो।
चलिए चलिए मैं बात करता हूं। आप सबका, अभी सभी दर्शकों का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। निश्चित असर पड़ा है और असर पड़ेगा और उम्मीद है कि आपको न्याय मिलेगा। इन्हीं सभी शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लूंगा। सभी को नमस्कार, धन्यवाद, आभार।